आज का क्वेश्चन नंबर है 109। 109 नंबर क्वेश्चन पढ़कर इसका सॉल्यूशन करते हैं। The number that is to be added, the number that is to be added to 10% of 320 to have the sum, sum as 30% of 230। क्या बोला, बोलना चाह रहा है कि the number that is to be added to 10% of 320, मतलब 10%, मतलब 320 का 10% में मतलब कौन सा नंबर जोड़ा जाए कि जो सम है, इस दोनों का जो सम है 10, मतलब 320 का 10% में कोई नंबर जोड़ा जाए और इससे जो सम बनता है, जो सम बनेगा वो किसके बराबर आना चाहिए, 230 का 30% के। तो देखते हैं सॉल्यूशन। देखिए 320 का मतलब 320 का क्या 10% में कोई नंबर जोड़ा जाता है P, ठीक है। अब इससे जो सम बना ये बराबर आना चाहिए 230 का 30% के, ठीक है। बस यही इक्वेशन हो गया, ये पूरा सेंटेंस का स्टेटमेंट का, इससे ये इक्वेशन हम लोग बना लिए। बस आप सॉल्यूशन कर देते हैं तो दो जीरो से दो जीरो खत्म, तो बचा थर्टी टू प्लस पी, और यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो खत्म, ये बचा ट्वेंटी थ्री गुना थ्री, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा थर्टी टू प्लस पी, और ये हो जाएगा नाइन और सिक्स, तो पी बराबर क्या हो जाएगा सिक्सटी नाइन में ये लेफ्ट साइड से राइट साइड ले, ले जाएंगे तो ये प्लस है तो इधर में माइनस, तो पी बराबर नौ में दो गया सात और तीन, तो पी का मान कितना आ गया थर्टी सेवन आ गया। तो ये आपका आंसर हो गया। तो ऑप्शन मैच कर लेते हैं, ऑप्शन हमारा ए राइट है, ठीक है। अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred ten, 110 number question पढ़ते हैं पहले। If x is 20% less than y, क्या कहा कि एक x है और y है, तो x जो है y से कंपैरिजन हो रहा है इसका, तो x जो है 20% कम है किससे, y से, तो x और y ratio में ले लेते हैं। कंपैरिजन होने, कंपैरिजन जब दो नंबर के बीच में करते हैं तो RATIO के, RATIO के अंतर्गत करते हैं। तो बीस परसेंट, बीस परसेंट का मान क्या होता है, वन बाय फाइव। बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होता है वन बाय फाइव। तो ये आपका मैंने बताया हर बार कि ये ओरिजिनल वैल्यू होता है और ये ट्वेंटी परसेंट का वैल्यू होता है, ठीक है। तो, तो x जो है बीस परसेंट कम है, मतलब ये है एक कम है, तो ओरिजिनल वैल्यू क्या होगा, तो मतलब y जो है हमारा फाइव है और उससे एक बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब वन, तो पाँच से एक कम है तो चार हो गया। दोनों का हम x और y का मान ले आए। अब बोल रहा है then find the value of y minus x by y and x by x minus y का मान निकालना है। तो निकाल लेते हैं y minus x by y, तो इसमें रख देते हैं, सिर्फ इसका मान रख देते हैं। तो y कितना है फाइव माइनस x कितना है फोर बाय y कितना है यहाँ पर फाइव, तो वन बाय फाइव। एक और है x by x minus y का मान निकालते हैं। x हमारा यहाँ से फोर हो गया और यहाँ से भी x का मान फोर और y का मान फाइव, तो ये हो गया फोर और ये हो गया माइनस वन। इसका मतलब इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, माइनस ऊपर चल जाता है तो वन कुछ नहीं बचेगा नीचे, तो माइनस फोर हो जाएगा। तो हमारा आंस-, ये आंसर मैच कर लीजिए, तो कौन सा मिल रहा है, ऑप्शन ए मैच कर रहा है हमारा ना, तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन हंड्रेड अलेवन। तो क्वेश्चन पढ़कर समझते हैं पहले। इन अ विलेज, एक गांव में तीस percent of the population, population का तीस परसेंट इज लिटरेट, लिटरेट मतलब साक्षर है। जैसे एक गांव है उसमें जो है पूरे पॉपुलेशन का तीस परसेंट क्या है, साक्षर है। If the total population of the village is ये sixty six hundred, then the number of literate is. Literate ही साक्षर है और आपको नंबर ऑफ लिटरेट पूछा है। टोटल पॉपुलेशन कितना है आपका, देखिए आपको यहाँ लिख देते हैं टोटल पॉपुलेशन जो विलेज का है वो है सिक्सटी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। और उसमें से लिटरेट का जो PERCENTAGE है वो है तीस परसेंट। तो आपको पूछा भी जा रहा है क्या, नंबर ऑफ लिटरेट का, बस तीस परसेंट। तो नंबर ऑफ लिटरेट पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है, नंबर ऑफ लिटरेट, मतलब कितने लोग साक्षर हैं। ये टोटल पॉपुलेशन का कितना परसेंट साक्षर है पूछा जा रहा है। तो PERCENTAGE में हमको पता ही है, तो हमको रियल वैल्यू निकालना है साक्षर का। तो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड और तीस परसेंट इसी का निकाल देंगे तो हमको देखिए तीस परसेंट है ही दिया हुआ है, लेकिन PERCENTAGE में तो हमको चाहिए रियल वैल्यू में, तो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड का तीस परसेंट निकाल देंगे तो हमारा पता चल जाएगा कितना पर, कितना लोग साक्षर है। तो दो से दो जीरो खत्म, सिक्सटी सिक्स गुना में थर्टी, तो क्या हो जाएगा जीरो आठ आठ एक अठारह, अठारह एक उन्नीस, तो ये हमारा उत्तर हो गया। इतने लोग मतलब पूरे पॉपुलेशन का इतना लोग तीस परसेंट इतना होता है, इतना लोग क्या है हमारा साक्षर हैं। तो ऑप्शन मैच कर लीजिए, ऑप्शन ए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred twelve. One hundred twelve question क्या बोलना चाहता है, इसको पढ़कर समझते हैं पहले। If A's salary is fifty percent more than that of B, मतलब दो व्यक्ति है, एक ए है और दूसरा व्यक्ति का नाम बी है, ठीक है। बोल रहा है ए व्यक्ति और बी व्यक्ति दोनों के बीच में कंपैरिजन हो रहा है, किसको लेकर, सैलरी को लेकर। तो बोल रहा है कि ए का जो सैलरी है वो पच्चीस परसेंट ज़्यादा है, मतलब पचास परसेंट। तो पचास परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, वन बाय टू होता है, होता है ना वन बाय टू। तो इसमें जो डिनोमिनेटर होता है नीचे वाला, ये आपका क्या होता है, ओरिजिनल वैल्यू कहलाता है, और ये आपका क्या कहलाता है, पचास परसेंट का वैल्यू कहलाता है। हो गया। तो ए जो है बी से कंपैरिजन हो रहा है, तो ए का सैलरी पचास परसेंट ज़्यादा है किससे, बी से, मतलब ओरिजिनल वैल्यू बी के पास दो है, बी का सैलरी दो है। अब इससे ए जो है कितना पचास परसेंट ज़्यादा, पचास परसेंट का मान कितना होता है वन। तो दो से एक ज़्यादा तीन, दोनों का सैलरी आ गया, ए का सैलरी तीन, बी का सैलरी टू। अब क्या है, डैट कि B salary is less than A's, तो बी का जो सैलरी अब ए से पूछ रहा है कि कितना कम है, ठीक है, PERCENTAGE और PERCENTAGE में ऑप्शन दिया हुआ तो PERCENTAGE में पूछ रहा है, तो पूछ रहा है कि बी का जो सैलरी है ए से लेस देन है ना, तो ए से कंपेरिजन हो रहा है, तो बी का सैलरी ए से कितना प्रतिशत कम है। तो यहाँ देख लीजिए, ए तीन है, बी दो है, ए का सैलरी तीन है, बी का सैलरी दो है, तो बी जो है ए से कितना कम है, एक कम है, और किस कंपेरिजन ए से हो रहा है तो ए कहाँ आएगा, ए का सैलरी नीचे आएगा तीन, और PERCENTAGE वैल्यू पूछा है तो फ्रैक्शन को PERCENTAGE में बदलने के लिए क्या करते हैं, हंड्रेड से गुना करते हैं और PERCENTAGE का साइन लगा देते हैं, तो बन गया हंड्रेड बाय थ्री परसेंट। इसका मतलब होता है थ्री थर्टी थ्री से या वन बाय थ्री परसेंट, तो ये आपका उत्तर हो गया। ठीक है, तो ऑप्शन में मैच कर लीजिए, ऑप्शन डी आपका राइट है।